नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो हमने Adjective का एक जो लेक्चर हमने स्टार्ट किया था कि Adjective कंप्लीट करवाना है, उसके अब तक हमने पाँच वीडियोस अब तक देख लिए हैं जिसके अंदर हमने अलग-अलग टाइप के Adjective को देखा। और आज की हम इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वांटिटेटिव Adjective. अब कुछ तीन ही टाइप के Adjective रह गए, बाकी को हम मिसलेनियस में भी देखेंगे। और ये जो वीडियो है वो थर्टी सेकेंड वीडियो है, इससे पहले जो इकतीस वीडियो जो मैंने आपको करा दी हैं वो पहले देख लें अच्छे से, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो है इस वीडियो के अंदर पुरानी वीडियोस से यूज़ होंगी। मतलब कि वो कॉन्सेप्ट क्या है, इन्फिनिटी का हम कैसे यूज़ करते हैं, जीरंड का हम कैसे यूज़ करते हैं, डाई ट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है, सब्जेक्ट वर्ब, वर्ब का ऑब्जेक्ट, ये सारी चीज़ें अगर कोई पहली बार देख रहा है जिसको कुछ भी नहीं आता है, अगर वो ये वीडियो देखेगा ना तो उसके लिए तो भाई साहब ये चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। तो पहले ही कह रहा हूँ कि आप इससे पहले क्या करें कि सारी वीडियोस को देख लें, बहुत अच्छे से डिटेल से मैंने उन चीज़ों को करवाया है। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, तो जाकर आप वहां से क्या कर सकते हैं, इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं या खुद भी अपने नोट्स बना सकते हैं। वैसे देखो, मैं प्रेफर करूंगा कि आप लोग, प्रेफर क्या मतलब कि मैं ये आपको एडवाइस दूंगा कि आप लोग जो ना अपने खुद के नोट्स ही बनाएं, वो नोट ज़्यादा काम आएंगे बजाय कि आप ये डाउनलोड कर लेंगे। मुझे डेफिनेटली यकीन है कि बहुत कम बच्चे ऐसे होते हैं या फिर रेयर ही ऐसे बच्चे निकलते हैं कि वो उन पीडीएफ को वापस खोलें, उनको वापस दोहराएं, ऐसा नहीं होता। लेकिन अपने नोट्स लिखे हुए होते हैं तो अच्छे से भी वो चीज़ें जो है वो याद हो जाती हैं। खैर, ज़्यादा भाषण नहीं देंगे और हम आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये Adjective की सिक्स्थ वीडियो है, सिक्स्थ पार्ट है, जिसके अंदर हम क्वांटिटेटिव Adjective जो है वो करने जा रहे हैं। खैर, सबसे पहले जो हमारी एक बेसिक ड्रिल जो रहती है कि हम बात करते हैं कि Adjective कहते किसको है, तो इसकी एक इंट्रोडक्शन, इसकी एक परिभाषा, इसकी डेफिनेशन क्या है। तो इसकी डेफिनेशन है कि an adjective is a word use to qualify a noun और ए प्रोनाउन। एक Adjective एक ऐसा वर्ड, एक ऐसा शब्द है जो क्वालिफाई, क्वालिफाई बोले तो भाई साहब जो विशेषता बताता है, किसकी विशेषता बताएगा, एक नाउन की और एक प्रोनाउन की। देखिए, Adjective यानी कि जो विशेषण का काम करता है, विशेषता बताने वाला विशेषण, तो जो नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताए उसे विशेषण यानी Adjective कहते हैं। हिंदी में तो हम विशेषण ही तो कहते हैं उसको। तो यही चीज वो जाती है हमारे सामने, नाउन और प्रोनाउन की क्या विशेषता बताते हैं, अलग अलग तरीके से विशेषताएं बताते हैं, अलग अलग टाइप्स होते हैं Adjective के। फॉर एग्जाम्पल क्या टाइप होते हैं उसके, देखिए एक हमने देखा है प्रॉपर Adjective, ये हमारा कंप्लीट हो गया। Numeral adjective, possessive adjective, demonstrative adjective, distributive adjective, यहां तक हम पांच जो इसके टाइप हैं वो पूर्ण रूप से कंप्लीट कर चुके हैं। इनके एग्जाम्पल हमने देखे हैं, एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए इनके हमने देखे हैं, अच्छे अच्छी चीजों को हमने समझा है। और आज हम क्या करने वाले हैं, क्वांटिटेटिव Adjective. देखिए, अगर आप इस वर्ड को समझें क्वांटिटेटिव, तो क्वांटिटी का मतलब क्या होता है, मात्रा, मात्रा।
लगाने वाली मात्रा नहीं कि आप कितनी मात्रा में कोई सामान लेके आ रहे हैं, तो वो हो जाता है। फिर ये क्वालिटेटिव, एम्फेटिक, इंटेरोगेटिव, ये तीन प्रकार के और बच जाते हैं और ये आपके सामने मिसलेनियस एक अन्य, यानी कि जो भी हमारा बचा कुचा जो भी बच जा, बच जाता है Adjective के अंदर, वो हम इस मिसलेनियस में कंप्लीट कर लेंगे। I hope so पाँच से छः वीडियोज़ और बनेंगी Adjective के ऊपर, जिससे क्या है आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए पाँच से छः इसलिए बोल रहा हूँ कि तीन वीडियोज़ तो इनके ऊपर अलग अलग हो जाएंगी, क्वालिटेटिव के अलग अलग हो जाएगी, एम्फेटिक के अलग अलग हो जाएगी, इंटेरोगेटिव के लिए अलग हो जाएगी। मिसलेनियस में तीन तरीके की तीन वीडियोज़ और बन सकती हैं, तो पाँच से छः वीडियोज़ आपके लिए इनफ होंगी ये पूरा Adjective कंप्लीट करने में। तो मैंने बहुत अच्छे से चीज़ों को समझाया है। देखिए ये जो कोर्स जो मैं आप लोगों को करा रहा हूँ, ये बाकायदा चीज़ें लिख रहा हूँ, ये पीडी ये पीपीटी जो आप लोगों के बना रहा हूँ, ऐसा आप जाएंगे पेड कोर्स लेंगे उसके अंदर आप लोगों को वो चीज़ें मिलती हैं। मैं गारंटीड कहता हूँ कि, या फिर मुझे पता है ना कि मैं कहाँ से इन चीज़ों को करवाता हूँ, मैंने खुद कहाँ से चीज़ों को सीखा है, फिर एक एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है, एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बाद इन चीज़ों के ऊपर आया हूँ। तो आप सोचिए मैंने पढ़ लिख कर एक ऐसा नहीं है कि मैं आप लोगों को ऐसे पढ़ाने बैठ गया हूँ, कोई कुछ किया भी नहीं, मतलब कि कोई एग्ज़ाम क्रैक नहीं किया, एग्ज़ाम बाकायदा क्रैक किया हुआ है। वो कभी हम बात करेंगे, आमने सामने होंगे, वहाँ पर आप लोगों को बताऊँगा। तो वो एग्ज़ाम क्रैक करके बाकायदा इन चीज़ों से ही हो पाया, मैं पढ़ लिख कर ही तो बना हूँ वहाँ पर। तो इनको ऐसे आप लाइटली मत लीजिए कि ठीक है यार चल रही हैं चीज़ें ऐसे ही देख लेते हैं, नहीं, आपको इनको सीरियसली लेना होगा। ये बहुत ज़्यादा आप लोगों को कॉस्ट करनी, मतलब कि आपको बहुत ज़्यादा पे करना पड़ता है तब ये चीज़ें मिलती हैं। मैंने जो ली थी वो इससे थोड़ी सी लो थी, लेकिन वो मेरे काम आई थी। मैं आपको बहुत ज़्यादा बेहतर चीज़ें करके दे रहा हूँ। तो ऐसे ही लाइटली मत ले लेना इन चीज़ों को, बहुत मेहनत लगती है समझाने में भी, ये सब चीज़ें बनाने में भी, एक टाइम निकालने में भी। सबसे ज़्यादा जो मेरे पास कमी है वो टाइम की रहती है। खैर, तो हम स्टार्ट करते हैं अपना क्वांटिटेटिव Adjective. ओके, सबसे पहले हम क्वांटिटेटिव में बात करेंगे सम और एनी की। अरे ये क्या हो गया, अटक गया क्या? ओके, इसके भी दौरे पड़ जाते हैं। तो हम बात करेंगे सम वर्सेस एनी। भाई कहाँ सम लगाना है, कहाँ एनी लगाना है, इसका कोई रूल है, कोई रेगुलेशन है, ये हम जो है इसके अंदर कवर करेंगे। देखिए क्वांटिटेटिव में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, ऑल भी क्वांटिटेटिव में आ जाता है, लेकिन जो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से हम बात करें कि जो एक फेरीफेरी होती है कि एग्जाम की भाई एग्जामिनर जो है वो इससे रिलेटेड एरर पूछ सकता है, तो वो चीज़ें हम कर रहे हैं। तो सम और एनी को हम देखेंगे। देखिए सम हम कुछ एक लोग जो हैं इसको कुछ कहते हैं, हिंदी अगर इसका ट्रांसलेशन करें, एनी यानी हम कोई कह देते हैं इसको, मतलब कि इसका हिंदी ट्रांसलेशन कोई हो जाता है। तो ये चीज़ें हैं। अब यहाँ पर एनी जो है वो एक तरीके से इंटेरोगेटिव और नेगेटिव में यूज होता है। अब बात करें इंटेरोगेटिव और नेगेटिव क्या होते हैं, ये हम जब सेंटेंस देखेंगे तो वहां पर इन चीज़ों को हम अच्छे से समझेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम अपना सेंटेंस निकालते हैं।
अब वीडियो में देखो आगे बढ़ने से पहले कुछ चीज़ें मैं क्लियर कर देता हूँ कि देखिए सम और एनी का कोई स्पेसिफिक रूल नहीं है। स्पेसिफिक रूल नहीं है का क्या मतलब सर? देखिए ये सब चीज़ें जो है ना, ऐसा मैं कह दूं कि आप लोगों को मैंने वीडियो करवा दी या, या फिर इसके अंदर मैंने आप लोगों को करवा दिया तो आपको सम और एनी के सारे रूल्स रेगुलेशन या फिर सम और एनी का यूज़ करना आ गया, ऐसा नहीं है। ये जो सम और एनी है ना, जितना आप रीडिंग करेंगे, जितनी आप न्यूज़पेपर, कोई नोवेल, जो भी चीज़ आपको पसंद है वो जितना पढ़ेंगे तो आपको ये सम और एनी जो उतने ही समझ में आएंगे। एक तरीके से ये जो चीज़ें होती है ना सम और एनी, वो कॉमन इंटेलिजेंस, मतलब कि आप कितना ज़्यादा उनको लॉजिकली समझ पा रहे हैं वहाँ पर इन चीज़ों को यूज़ कर पाएंगे। अभी फ़िलहाल जिनको मतलब अखबार अखबार पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं या नोवेल पढ़ते हैं, जो रीडिंग करते हैं, उनको तो समझ में आ जाएगा कि सम और एनी कहाँ लगाना चाहिए। जो नहीं पढ़ रहे हैं मैं उनको कहूँगा कि आप पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, रीडिंग स्टार्ट कर दीजिए, न्यूज़पेपर पढ़िए। न्यूज़पेपर में ऐसा नहीं कि आप आर्टिकल उठा के पढ़ने लग जाओ, जो भी आपकी पसंदीदा चीज़ है, न्यूज़ है, स्पोर्ट्स है, इकोनॉमिक्स है, या फिर आप लोगों को बॉलीवुड की चीज़ें पसंद है, कोई इंटरेस्टिंग आर्टिकल आप लोगों को पसंद है, कोई पॉलिटिकल न्यूज़ आप लोगों को पसंद है, तो वो पढ़िए आप, जिससे क्या होगा कि आप लोगों की इंग्लिश बहुत ज़्यादा बेहतर होगी और इस सम और एनी को समझने में आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। कुछ एक रूल है, मैं आप लोगों को वो करवा देता हूँ यहाँ पर कि कहाँ सम और एनी का यूज़ होता है, लेकिन मैं फिर भी कहूँगा ये सारी चीज़ें इनफ नहीं होती हैं। एग्जाम के पर्सपेक्टिव से तो बहुत हैं, लेकिन आपको और चीज़ें आगे समझनी है तो आप लोगों को क्या करना होगा, ये न्यूज़पेपर पढ़ना ही होगा। खैर फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो कहा गया है डू यू हैव सम या फिर any experience in the field of marketing. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करेंगे, इन सेंटेंस को जैसे हम करते आ रहे हैं कि हर एक सेंटेंस को हमें ब्रेक करना है, उसका एक्सरे करना है कि भाई ये डू क्या है, पार्ट ऑफ स्पीच क्या है इसके, मैंने आप लोगों को पार्ट्स ऑफ स्पीच करवाए हुए हैं, कितने तरीके के पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं, उसमें ये डू क्या करता है, ये यू क्या है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम यही करते हैं। तो डू जो है वो एक क्या है, हेल्पिंग वर्ब है। यू क्या है, सब्जेक्ट है। हैव क्या है, मेन वर्ब है। Do you have, have what, experience, ये एक्सपीरियंस क्या है, इस वर्ब का, इस वर्ब का क्या है, ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट हो गया। इन क्या है, प्रीपोजिशन है, ये इन क्या है, प्रीपोजिशन है। प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं, उसके ऑब्जेक्ट आते हैं। फील्ड क्या है, इस प्रीपोजिशन का, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। दा जो है वो आर्टिकल है। ऑफ क्या है, फिर से प्रीपोजिशन है। और मार्केटिंग क्या है, इस प्रीपोजिशन का, इस प्रीपोजिशन का, अरे यार ये ये बीच बीच में अटक जाता है, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। ओके, यहां पर हम बात करते हैं सम और एनी। ये तो हो गया आपके सामने ब्रेक करना। और आप देखेंगे ना बाकी के सेंटेंस में, ये तीन सेंटेंस, एक दो ये तीन, यहां पर आप देखेंगे ना ये एक्सपीरियंस से, ये एक्सपीरियंस से सारे के सारे सेम ही है। आपको ये सारे ब्रेक करने में ऐसे ही ब्रेक करने हैं। एक्सपीरियंस जो यहाँ पर सब वर्ब का ऑब्जेक्ट बनेगा, इन प्रीपोजिशन है, फील्ड प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ऑफ प्रीपोजिशन है, मार्केटिंग इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। खैर अब यहाँ पर आ जाते हैं हम इस फर्स्ट वाले सेंटेंस में। तो यहाँ पर क्या आएगा, तो आपने पहला देखा ना कि एनी कहाँ आता है, जहाँ एक सेंटेंस में इंटेरोगेटिव या नेगेटिव का सेंस हो। इंटेरोगेटिव कैसे पता चलेगा, अरे यहाँ पर आपके सामने क्वेश्चन मार्क लगा, तो यहाँ पर आपको पता चल गया, यहाँ पर आएगा do you have any experience, ना कि सम, तो सम कट जाएगा और एनी यहाँ पर क्या आएगा आपके सामने, इसका आंसर बन जाएगा। सेकंड क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। नो, नो यहाँ पर क्या एक नेगेशन है, एडवर्ब कहेंगे इसको हम, एडवर्ब कहेंगे क्योंकि पूरे वाक्य को नेगेटिव करने वाला एक वर्ड बन रहा है, इसको नेगेशन ऑफ वर्ड कहते हैं। तो एक तरीके से यहाँ पर आप इसका पार्ट ऑफ स्पीच लिखें तो लिखें, ना लिखें तो इसको एडवर्ब कह सकते, मतलब लिख सकते हैं, तो इसमें एडवर्ब नहीं लिखे तो आपकी इच्छा है। तो आई यहाँ पर आपके सामने सब्जेक्ट हो गया, डू आपके सामने हेल्पिंग वर्ब होगी, नोट यहाँ पर एडवर्ब ऑफ नेगेशन हो गया, एडवर्ब होगी आपके सामने, हैव यहाँ पे आपके सामने फिर से मेन वर्ब होगी, और बाकी सारा कॉन्सेप्ट आपके सामने सेम रहेगा। एक्सपीरियंस आपके सामने वर्ब का ऑब्जेक्ट, इन प्रीपोजिशन हो जाएगी, ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो जाएगा, द आर्टिकल हो जाएगा, और फिर से आर्टिकल हो प्रीपोजिशन हो जाएगी, मार्केटिंग इस प्रीपोजिशन की ऑब्जेक्ट हो जाएगी। आपको पता है कि हर प्रीपोजिशन आती है तो अपने लिए एक ऑब्जेक्ट लेती लेती है, और ऑब्जेक्ट का काम कौन करते हैं, मैंने आप लोगों को बताया हुआ है, ये तो नाउन या फिर आपको प्रोनाउन आपको मिलेंगे ऑब्जेक्ट का काम करते हुए। नाउन भी आपके सामने जीरंड और इन्फिनिटी जो है वहां पर वो बन जाते हैं, वो भी मैंने आप लोगों को जीरंड और इन्फिनिटी का एक टॉपिक आपको करवा दिया है मैंने। खैर, तो यहाँ पर आपके सामने आया no I don't have some या एनी एक्सपीरियंस। तो एक बोलने से ही चीजें पता चल रही हैं कि देखिए यहाँ पर सम नहीं आ सकता, यहाँ पर क्या आएगा, एनी आएगा, क्योंकि एनी जो है वो जो यूज होता है वो इंटेरोगेटिव या नेगेटिव सेंटेंस में हो तो वहां पर यूज हो जाता है। अब ये दो तो चीजें क्लियर होगी। अब थर्ड पे आ जाए, यस यस फिर से एडवर्ब होगी, वही सेम सब्जेक्ट हो गया, आई हैव हेल्पिंग वो मेन वर्ब होगी, have what experience, experience object हो गया इस वर्ब का, इन फिर प्रीपोजिशन है, द आर्टिकल है, फील्ड इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, वही जो ऊपर वाला है वही सेम टू सेम है, मैंने कोई इसमें चेंजेस नहीं किए हैं, बस ये समझाने के लिए मैंने आप लोगों को यहाँ पर नो, एक क्वेश्चन वाला, एक यस वाला, तीन तरीके के सेंटेंस लिए। तो यहाँ पर क्या आएगा, यस आई हैव सम या any experience, yes I have some experience, any यहाँ पर नहीं आएगा। तो ये है आपके सामने सम और एनी के कुछ एक क्वेश्चंस या कुछ एक एग्जाम्पल। अगर इतना पूछता वो एग्जामिनर तो चीजें क्लियर थी। क्लियर क्या थी, अरे जहां पर इंटेरोगेटिव और नेगेटिव आए वहां एनी लगा दो, जहां ना आए वहां पर सम लगा दो, तो चीजें क्लियर हो जाती। लेकिन क्या हुआ, ये सब चीजें रूल तो आपको यही मिलेगा ना, आप बुक देखेंगे तो बुक में तो आपको यही मिलेगा, लेकिन आगे क्या हुआ, इन चीजों से काम नहीं चला, सेंटेंस बनते रहे। वहां पर क्या हुई, अपवाद यानी एग्जम्पशन, एग्जम्पशन यानी अपवाद नंबर एक, अपवाद नंबर दो, एग्जम्पशन नंबर टू, एग्जम्पशन नंबर थ्री, ये सब चीजें चलते चले। तो मैं क्या कह रहा हूँ, ये एग्जम्पशंस याद करने से बेटर है जितना आप रीडिंग करेंगे ये टॉपिक यानी सम वर्सेस एनी का आपको उतना ही ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा।
खैर आप लोगों को मैं ये फोर सेंटेंस करवा देता हूँ। इसमें क्या है, वुड, वुड यहाँ पर क्या है, हेल्पिंग वर्ब है, यू क्या है यहाँ पर आपके सामने सब्जेक्ट है, लाइक क्या है, मेन वर्ब है, to have, would you like to have, क्या ये आपके सामने हो जाता है इन्फिनिटिव, इन्फिनिटिव ये आपके सामने क्या हो गया, आपके सामने इन्फिनिटिव, इन्फिनिटिव यहाँ पर ये स्वीट जो है वो इस वर्ब का, इस इन्फिनिटिव का ऑब्जेक्ट है। ये इन्फिनिटी का ऑब्जेक्ट होता है क्या, देखिए इन्फिनिटी बनता है टू प्लस वर्ब से, टू प्लस वर्ब से। तो वर्ब जो होती है वो अपने लिए क्या रख सकती है, ऑब्जेक्ट रख सकती है, ऑब्जेक्ट रख सकती है। तो इसने अपना ऑब्जेक्ट रख लिया, तो यहाँ पर आपके सामने ये सम इसको क्वालिफाई करने वाला Adjective हो गया। तो यहाँ पर क्या, would you like to have, would you like to have क्या बनेगा आपके सामने, सम स्वीट्स, यानी अरे कुछ स्वीट्स लेना चाहोगे, डेफिनेटली। तो यहाँ पर सम जो है एक तरीके से आपका क्या बन गया, आ, इसके लिए एक क्वांटिटेटिव Adjective, यानी यहाँ पर ये जो वर्ड जो है वो बिल्कुल सही है, यहाँ पर एनी आप नहीं लगाएंगे, ये ऑब्जेक्ट है। कहीं आप पूछें कि सर ये टू है क्या, ये ऑब्जेक्ट है वर्ब का। अब चीजें देख लेंगे, सर यहाँ पर सम क्यों आया, आपने आपने तो कहा कि इंटेरोगेटिव और नेगेटिव में तो है वो एनी आता है। देखिए ये जो आ, जो ग्रामर है वो हमारी तो है नहीं, हमने तो बनाई है नहीं, अंग्रेजों ने बनाई। अंग्रेजों ने एक बात बोल दी कि आप जब भी किसी से पोलाइट वे में क्वेश्चन पूछते हैं, आप जब भी किसी से पोलाइट वे में क्वेश्चन पूछते हैं, पोलाइट वे कैसे पता चलेगा, ये वुड से ही तो पता चल रहा है, वुड से ही तो हम पता चल आ, पता चलता है। वुड जो हो गया वो पोलाइट वे में किसी से पूछना हो गया। तो अगर हमने किसी से बहुत ही विनम्रता से क्वेश्चन पूछा तो आप वहां पर क्या लगाएंगे, सम लगाएंगे, वहां पर एनी लगाएं, एनी नहीं लगाएंगे। तो एग्जाम्पशन नंबर वन वहां पर आ गई। तो ये हो गया आपके सामने। आगे चलते हैं, अगला सेंटेंस देखते हैं, एक और ऐसे सेंटेंस देखते हैं। देखिए वुड, वुड फिर से हेल्पिंग वर्ब है, you subject है, वुड you land, land यहाँ पर आपके सामने मेन वर्ब होगी, would you lend what, money, money यहाँ पर ऑब्जेक्ट होगी भाई, टू हुम, मी, ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया, ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया, सम इसको क्वालिफाई करने वाला एक Adjective हो गया। तो यहाँ पर एक तरीके से सब्जेक्ट, भाई क्या तुम मुझे कुछ पैसा दे सकते हो, आप किसी के पास पैसा मांगने जाते हो, आपको जरूरत है अपने दोस्त से, तो आप किस उम्मीद से जाते हो कि यार मैं इस इंसान से रुपया लूंगा तो वो रुपया मुझे दे देगा। एक आप उससे एक पॉजिटिव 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 वे में, एक पॉजिटिव एक्सपेक्टेशंस में क्या करते हो, uh, उससे क्या है पैसा लेने जाते हो। अरे सारा रफ हो गया क्या, एक मिनट, ये क्या होता है, हाँ, थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है यार, हाँ इससे आते हैं क्या, चलो वुड यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब हो गया, मैं फिर से लिख देता हूँ, यू यहाँ पे सब्जेक्ट हो गया, लैंड मेन वर्ब होगी, सम ऑब्जेक्ट हो गया, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया इस वर्ब का, और मी आपके सामने इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट डायरेक्ट ऑब्जेक्ट भी मैंने आप लोगों को पढ़ाए हुए हैं, सम इसको क्वालिफाई करने वाला Adjective हो गया। ओके, तो यहाँ पर आपको एक नोट डाल के लिखना है, पोलाइट वे में क्वेश्चन पूछने पर भी सम आ सकता है। और एक और चीज भी आपको लिखनी है कि अगर आपने पॉजिटिव वे में क्वेश्चन पूछा है, आपको एक्सपेक्टेशंस है पॉजिटिव वे में, यानी एक रिक्वेस्ट किया है, रिक्वेस्ट की एक पॉजिटिव वे में, <laughs> मैं उल्टा बोल गया, रिक्वेस्ट की एक पॉजिटिव वे में कि भाई आप लोगों ने किसी से रिक्वेस्ट की और आपको उम्मीद थी कि ये इंसान मेरी हेल्प कर देगा, तो वहां पर भी आप क्या लगाएंगे, सम लगाएंगे, वहां एनी नहीं आएगा। फिर से मैं कह रहा हूँ, देखो सम और एनी के अभी आपने तीन क्वेश्चन, तीन एग्जाम्पल स्टार्टिंग में देखे जहां पर वो इंटेरोगेटिव या फिर नेगेटिव वाला वो जो कॉन्सेप्ट है वो चल गया, लेकिन अगले ही दो में वो चीज़ नहीं चली। क्यों नहीं चली? क्योंकि वहां पर एग्जम्पशन आ गए। तो ये चीज़ें जो है इनके कोई रूल और रेगुलेशन है नहीं। देखिए रूल और रेगुलेशन वाली चीज़ें मैं आप लोगों को करवा भी दी है, आगे आएंगी भी, ऐसा नहीं कि अब क्या सर आएंगी नहीं क्या, बहुत आएंगी, बहुत आने वाली चीज़ें जो आपको समझनी है। सम और एनी वैसा ही एक चीज़ है, ये चीज़ें जो है वो आपको पढ़ने से आएंगी, जितना आप रीडिंग करेंगे उतनी ही चीज़ें क्लियर होंगी। अब आप कोई भी ट्रिक लगाकर आप एग्जाम करने की, क्रैक करने की सोच रहे हो तो वो थोड़ा सा यार आप लेके रिस्क हो जाएगा। आपने मेहनत की, आपने थोड़ी सी मेहनत से बचने के लिए क्या क्या ट्रिक पे आ गए, आपने सोचा ये चीज़ें चला लेंगे, तो वो आप अपनी ज़िंदगी से खेल रहे हो। तो ऐसा मत करिएगा, आप रीडिंग करिए। आप इतनी मेहनत कर रहे हैं, थोड़ी सी और मेहनत करने की ज़रूरत है। कोई ज़्यादा मैं रीडिंग नहीं कर रहा हूँ, बहुत ही रीडिंग करिए, कुछ एक रीडिंग करेंगे आप लोगों को ये चीज़ें कॉन्सेप्ट जो है वो अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब आते हैं अपने अगले एग्जाम्पल के ऊपर। देखिए इसमें लिखा हुआ I can quit some job if TCS starts paying me 36 lakh rupees है पर एनम, हर साल का मुझे कितना 36 लाख रुपए देना स्टार्ट कर दे, यानी 3 लाख रुपए मेरी मंथ की सैलरी कर दे, तो भाई साहब जो मैं सरकारी नौकरी लगाऊं वो भी मैं छोड़ दूंगा। तो ये इस सेंटेंस का मतलब बनता है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसको ब्रेक करते हैं। तो आई यहाँ पर आपके सामने सब्जेक्ट है, कैन यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है, क्विट मेन वर्ब है, क्विट व्हाट भाई साहब जॉब, जॉब छोड़ दूंगा मैं यहाँ पे, ये आपके सामने ऑब्जेक्ट हो गया वर्ब का, ये कंजंक्शन हो गया आपके सामने, टीसीएस सब्जेक्ट नंबर 2 हो गया आपके सामने, स्टार्ट्स मेन वर्ब नंबर 2 हो गया आपके सामने, पेइंग स्टार्ट्स what भाई साहब पेइंग, ये आपके सामने जीरंड, जीरंड ये बना है ऑब्जेक्ट किसका, स्टार्ट्स वर्ब का ऑब्जेक्ट है, नाउन का काम कर रहा भाई, नाउन है ये। पेइंग, पेइंग भाई साहब पेइंग what, what, what क्या, 36 लाख रुपीज, ये जीरंड का ऑब्जेक्ट है, और जबकि ये क्या है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है ये। सर ये जीरंड का डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, क्या जीरंड क्या अपने लिए दो ऑब्जेक्ट रख सकता है? डेफिनेटली। ये देखिए आया हुआ ना पेइंग, पेइंग मी, यानी कि यहाँ पे ये है आपके सामने इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। तो एक चीज जो आपको ध्यान रखनी है, देखिए अगर, अगर जीरंड बना हो एक डाई ट्रांजिटिव वर्ब से, डाई ट्रांजिटिव वर्ब मैंने आप लोगों को जैसे कराई है, जैसे गिव एक डाई ट्रांजिटिव वर्ब, मैंने ये आपको जो मैं क्या कह रहा हूँ, देखिए 32वीं वीडियो है, 31 वीडियोज करवा चुका हूं, उसके अंदर कॉन्सेप्ट बहुत सारे आए हैं जो आपको समझाएगा कि कौन सी वर्ब क्या करती है, और आप रीडिंग करेंगे उन चीजों से समझ में आएगा। तो देखिए अगर जीरंड बना हो एक डाई ट्रांजिटिव वर्ब से, जैसे गिव हो गया, जैसे ये पेइंग हो गया, तो वहां से आप क्या करेंगे उस जीरंड के लिए दो सब्जेक्ट रख सकते हैं। यहाँ पे दो सब्जेक्ट रखे ना, और दो ऑब्जेक्ट रख सकते हैं।
ये सब्जेक्ट की जगह ऑब्जेक्ट आना था। देखिए दो ऑब्जेक्ट क्या रखे हैं मैंने, मी और 36 लाख रुपीस, ये दो ऑब्जेक्ट आ गए आपके सामने। अब यहाँ पर ये तो हो गया आपका एक कॉन्सेप्ट ये समझने वाला, एक कॉन्सेप्ट यहाँ पर आपने ये समझा कि आपको मीनिंग चाहिए उस सेंटेंस से, नो मैटर व्हाट, तो कुछ भी हो यार, चाहे कुछ भी हो। जैसे इस सेंटेंस का आप पढ़ना का मतलब देखिए, आई कैन क्विट एनी या समझो if TCS starts paying me 36 lakh rupees, भाई साहब मैं कोई भी कुछ भी कर सकता हूँ, या मुझे मतलब मैं कोई भी नौकरी छोड़ सकता हूँ, या मैं कुछ भी कर सकता हूँ, जो मैटर व्हाट कुछ भी हो जाए, मुझे अगर वो टीसीएस जो है वो 36 लाख रुपए हर साल के रूप दे दे, यानी 3 लाख रुपए महीना का दे दे, मैं तो कोई भी नौकरी छोड़ सकता हूँ। तो यहाँ पर जो है आपको मीनिंग क्या चाहिए, नो मैटर व्हाट, तो कुछ भी। तो यहाँ पर आप सम ना लगाकर यहाँ क्या लगाएंगे, एनी लगाएंगे। ये चीजें आपको लिख लेनी है और चीजों को आपको ध्यान रखना है। ये आपका हेल्प, ये आपकी हेल्प करेंगी जब आप कोई अखबार पढ़ेंगे या एग्जाम में जाएंगे, तो इस तरीके के सेंटेंस या इस तरीके की चीजें जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। आई होप सो ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रही होंगी। कुछ एक और सेंटेंस हैं, हम उनको और करते हैं, ठीक है। 3-4 सेंटेंस और रह गए हैं क्वांटिटेटिव Adjective के। उसके बाद हम एक और कॉन्सेप्ट है Adjective, इस क्वांटिटेटिव Adjective में आता है, उसको भी हम समझ के जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, I can do something just to see a smile on her face. इस सेंटेंस को अगर हम करें तो आई क्या हो गया आपके सामने, यहाँ पर सब्जेक्ट हो गया। आई क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। कैन क्या हो गया आपके सामने, हेल्पिंग वर्ब। डू क्या होगी, main verb. I can do what, भाई समथिंग, यहाँ पर ऑब्जेक्ट हो गया। यहाँ पर टू सी, अब देखिए एक चीज जो आपको ध्यान रखनी है ना, देखिए जब भी एक इन्फिनिटी से वाई क्यों का जवाब हो तो एडवर्ब का काम करता है। भाई साहब मैं कुछ भी कर सकता हूं, कुछ भी कर सकता हूं, क्यों? Just to see a smile on face, क्यों का जवाब आ रहा है ना भाई, क्यों कर सकते हो? क्योंकि मुझे उसके चेहरे पे एक स्माइल देखनी है। Just to see, just to see a smile, to see, ये एक तरीके से इन्फिनिटी है, ये इन्फिनिटी है। लेकिन अब बात करते हैं ये इन्फिनिटी क्या कर रहा है यहाँ पे, ये एक एडवर्ब है, ये एक एडवर्ब है। एडवर्ब क्यों बना? जब भी इन्फिनिटी से आप वाई का रिप्लाई लेंगे ना तो वो हमेशा एक एडवर्ब का काम करेगा। जब भी आप एक इन्फिनिटी से वाई का रिप्लाई लेंगे तो वो एक एडवर्ब का काम करेगा। भाई क्यों, क्यों का जवाब आ रहा है ना, उसके चेहरे पे स्माइल देखने के लिए। तो यहाँ पर ये हो गया आपके सामने एडवर्ब। देखिए अब यहाँ पर to see, to see what, smile, smile, तो यहाँ पर क्या हो गया आपके सामने ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट भाई किसका गया? अरे इस इस टू सी यानी इन्फिनिटी का गया। सर आपने बोला ये एडवर्ब है, एडवर्ब क्या अपने लिए ऑब्जेक्ट रख सकती है? देखिए मैंने क्या कहा, टू प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म मिलकर क्या बनाते हैं आपके सामने, एक एक इन्फिनिटी बनाते हैं। तो यहाँ वर्ब आ जाती है, वर्ब जो है वो अपने लिए तो ऑब्जेक्ट रख सकती है ना, उसके पास तो ये पावर है अपने पास, अरे उसके पास ये अधिकार है, राइट है कि वो अपने लिए ऑब्जेक्ट रख भी सकती है और नहीं भी रख सकती। उसने रख लिया, यहाँ पर रख लिया तो ऑब्वियसली हम इसको ऑब्जेक्ट बोलेंगे ना, इसका ए आर्टिकल हो गया, ऑन प्रीपोजिशन होगी, फेस इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया, ओके प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया, ये Possessive Adjective हो गई, Possessive Adjective हो गई। क्लियर यहाँ पर। अब जस्ट, जस्ट यहाँ पर एडवर्ब है वो इसको क्वालिफाई कर रहा है, सिर्फ उसके चेहरे पे एक स्माइल देखने के लिए, टू सी, सिर्फ देखने के लिए कि उसके चेहरे पे स्माइल। तो यहाँ पर आपके सामने मतलब क्या बन रहा है, भाई मैं कुछ भी कर सकता हूँ, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, वही नो मैटर what वाला एक आपके सामने मीनिंग निकल कर आ रहा है। मुझसे कुछ भी करवा ले यार, मुझसे कुछ भी करवा ले, बस उसके चेहरे पे एक स्माइल दिख जाए। समथिंग या anything, I can do something या एनीथिंग। अब खुद सोच के देखिए क्या आएगा यहाँ पे, I can do anything या समथिंग। भाई साहब मैं एनीथिंग, एनीथिंग, मैं कुछ भी कर सकता हूँ। सर आपने स्टार्टिंग में एक बात बोली थी, सम कुछ होता है, एनी कोई भी होता है। तो देखिए <laughs> हिंदी से इन चीज़ों का मतलब मत निकालिए, यहाँ पर हिंदी का मीनिंग नहीं चलता है। चीज़ें जो है अपने अकॉर्डिंग जो इसमें एक लॉजिकल आंसर बनता है उससे आपको काम चलाना होगा। मैंने आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें पिछली वीडियोस में करवाई हैं कि हिंदी के ऊपर मत जाइएगा आप, हिंदी के मीनिंग उसके वोकेबलरी आपको याद रखनी है, लेकिन आप एक प्रॉपर इससे समथिंग कुछ भी आया सर, एनीथिंग कोई भी है, तो ये सब चीज़ें नहीं बनती हैं। एनीथिंग यहाँ पर सुटेबल, आप खुद पढ़ के देखेंगे ना तो आपको समझ में आएगा, आई कैन डू एनीथिंग, भाई मैं कुछ भी कर सकता हूँ। यहाँ एनीथिंग का मतलब भी कुछ, कुछ भी बन रहा है, तो यहाँ पर एनीथिंग लगाना आप लोगों को। आइए अब यहाँ पर इफ यू हैव, देखिए अब थोड़ा सा पहले ना इस सेंटेंस पे जाने से पहले इस सेंटेंस को करते हैं। ही यहाँ पर आपके सामने सब्जेक्ट हो गया, ज्वाइंट मेन वर्ब होगी, ज्वाइंट what, भाई साहब बैच ज्वाइन कर लिया, बैच यहाँ पर ऑब्जेक्ट हो गया। अजय इसके ऊपर अधिकार जताने वाला नाउन का एक पोसेसिव टाइप है, पोसेसिव टाइप है, लेकिन काम क्या कर रहा है, ये Adjective का काम कर रहा है। To learn, to learn, to learn, to learn what English, ये आपके सामने इन्फिनिटिव हो गया, इंग्लिश ऑब्जेक्ट हो गया किसका, इस इन्फिनिटिव का। ये कॉन्सेप्चुअली, कॉन्सेप्चुअली एक एडवर्ब होगी, वो किसको क्वालिफाई कर रही है भाई साहब, इस टू लर्न को क्वालिफाई कर रही है, टू लर्न को क्वालिफाई कर रही है। ये हो गया आपके सामने। अब बात कर लेते हैं ये टू, ये इन्फिनिटी ये क्या है भाई साहब, क्यों भाई क्यों आ, तुमने बैच ज्वाइन किया, ये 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 क्यों का जवाब दे रहा है ना, टू लर्न, टू लर्न भाई क्यों, इंग्लिश क्या सीखना है, इंग्लिश सीखनी है। वाई का जवाब तो है टू लर्न, क्यों भाई, क्योंकि इंग्लिश सीखनी है। तो यह आपके सामने एडवर्ब का काम कर रहा है। ये मैंने आप लोगों को एक्चुअल में आना तो इसके बाद ही था, लेकिन इसको लास्ट में लिख लिया, एक तरीके से इसी का एग्जाम्पल मुझे समझाना था। ओके, तो यहाँ पर आपके सामने ये इसको समझाने के लिए भाई, इस एडवर्ब को समझाने के लिए इन्फिनिटी जो एडवर्ब का भी काम करता है, इसके लिए मैंने यहाँ पर रखा था। इसमें कोई सम एनी का कोई आपके सामने एरर नहीं है, वो तो यहाँ पर है। अब ये देखिए, इफ यू हैव एनी या some problem you can tell me. If यहाँ पर कंजंक्शन है, यू सब्जेक्ट है, हैव हेल्प मेन वर्ब है, हैव व्हाट प्रॉब्लम यहाँ पर आपके सामने ऑब्जेक्ट हो गई, यू फिर से सेकंड नंबर सब्जेक्ट हो गया, कैन हेल्पिंग वर्ब होगी, टेल मेन वर्ब होगी, मी ऑब्जेक्ट हो गया। सर दोनों को जोड़ने के लिए कंजंक्शन, ये देखिए स्टार्टिंग में आ गई ना कंजंक्शन, कंजंक्शन स्टार्टिंग में आ सकती है, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। <clears throat> ओके, अब बात करते हैं, अब खुद सोच के देखिए इस सेंटेंस में क्या आएगा। एक बार टाइम लीजिए खुद और सोचिए कि इस सेंटेंस में क्या आएगा। If you have any problem you can tell me, if you have some problem you can tell me. तो आप सोचेंगे पाएंगे इस, इस सेंटेंस में दोनों ही सही है, दोनों ही सही है। देखिए मैं फिर से कह देता हूँ, ये सम और एनी जो है ना, सम और एनी, ये जितना आप पढ़ेंगे, जितना आप पढ़ेंगे ना उतना ही आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। बाकी जितनों ने नहीं पढ़ना स्टार्ट किया है, रीडिंग नहीं कर रहे, उनके लिए अब तक इससे काम चला लो। बाकी मैं तो यही कहूंगा कि आप पढ़िए। ओके ओके, अब हम बात कर लेते हैं, एक और कॉन्सेप्ट हमें करना है, क्वांटिटेटिव Adjective में ही आता है। जैसे हमने सम और एनी का देखा, ऐसे हमें लिटिल और फ्यू का देखना है, ये कहाँ यूज होते हैं, ठीक है। लिटिल और फ्यू का भी हम देखेंगे। लिटिल और फ्यू, देखिए लिटिल और फ्यू भी ना तीन तरीके के हैं। देखिए तीन तरीके के, जैसे लिटिल, इस, इसके साथ ए लगा दिया, ए लिटिल, फिर द लिटिल, ऐसे ही few, a few, the few. ये जो लिटिल है ना वो नेगेटिव सेंटेंस आता है, ए लिटिल वो जो खाली लिटिल है वो नेगेटिव सेंटेंस आता है, और ए लिटिल जो है वो पॉजिटिव सेंटेंस देता है, वो पॉजिटिव सेंटेंस देता है। सेम फ्यू जो है वो नेगेटिव सेंस देता है और ए फ्यू जो है वो पॉजिटिव सेंस देता है। उसके साथ ही साथ आपको क्या समझना है कि जो वाली लाइन है little, a little, the little, use with countable, uncountable, uncountable जिनको हम गिन नहीं सकते उनके साथ हमें इसको यूज करना है। जैसे कि वाटर, वाटर, वाटर को क्या हम गिन सकते हैं? नहीं, तो लिटिल वाटर लगा सकते हैं हम, फ्यू वाटर नहीं लगा सकते, ये गलत हो जाएगा। क्लियर। ऐसे ही इस फ्यू की अगर हम बात करें, यूज विद काउंटेबल, जिनको हम गिन सकते हैं उनके साथ हम इनको यूज करेंगे, ठीक है। जैसे कि फ्रेंड्स, ठीक है, फ्रेंड्स अगर मैंने यहाँ पे किया तो लिटिल फ्रेंड्स, लिटिल फ्रेंड्स करना गलत हो जाएगा, फ्यू फ्रेंड्स हमें यहाँ पे करना पड़ेगा। क्लियर हुआ आपके सामने? तो ये आपको समझना है लिटिल और फ्यू। लिटिल जो होता है वो किसके लिए यूज होता है, लिटिल जो होता है वो किसके लिए यूज होता है, लिटिल जो है वो यूज होता है आपके सामने अनकाउंटेबल के लिए, अनकाउंटेबल के लिए, और फ्यू जो यूज होता है वो काउंटेबल के लिए, जो गिने जा सकते हैं उनके लिए। साथ ही साथ लिटिल के लिए भी तीन वर्जन है और फ्यू के लिए भी तीन वर्जन है, little, a little, the little, few, a few, the few. अब इनको समझ लेते हैं क्या है ए फ्यू, द फ्यू. देखिए मैं कहता हूं कि मेरे पास ना एक बोतल है, ठीक है, मेरे पास एक बोतल है, ठीक है, इसको समझना, आप समझना, और इस बोतल में जो है वो पानी भरा हुआ है, इस बोतल में जो पानी भरा हुआ है यहाँ तक भरा हुआ है, ठीक है। अब कोई बंदा मेरे पास आया, कोई बंदा मेरे पास आया पानी लेने, कोई बंदा मेरे पास आया पानी लेने, तो मैंने कहा I have little water in the bottle, I have little water in the bottle. भाई मैंने उसको कहा भाई मेरे पास ना लिटिल वाटर यानी कि ना के बराबर पानी है, यानी मेरा मन नहीं था उसको देने का, इसलिए मैंने बोला मेरा आई हैव लिटिल वाटर, पानी इतना ही है, ठीक है, पानी इतना ही, I have little water in the water, मेरे पास ना मात्र के बराबर जो है वो इसमें पानी है। तो ये बंदा चला गया। फिर एक और बंदा आया, ये फर्स्ट था, ये सेकंड आया, ठीक है। अब सेकंड आया, मैंने अब इसने पूछा पानी के लिए, अब मेरा मन कर गया देने को, तो मैंने कहा I have a little water, I have a little water in the bottle, तो मेरे पास थोड़ा सा पानी है, तो मैंने इसको ये दे दिया। अब देखिए पानी था इतना ही, तो पहले वाले बंदे को मैंने क्या बोला, I have little water, दूसरे वाले को क्या बोला, I have little, I have a little water. तो वहां पर जो है इसमें ही मैंने <coughs> सॉरी <coughs> बस नियत का फर्क आ जाता है यहाँ पे। अब देखिए ये हो गया आपके सामने। अब थर्ड पर्सन आया मेरे पास, इसने भी मेरे से पूछा पानी है, तो मैंने कहा I have the little water in the bottle, I have little water in the bottle, I have already given to him, कि मैं ऑलरेडी उसको दे चुका हूँ। मेरे पास जितना भी पानी था, छोटा मोटा, थोड़ा मोटा, थोड़ा मोटा मैं उसको दे चुका हूँ। <coughs> सॉरी, गला सूख गया पढ़ाते पढ़ाते आप लोगों को, और सीरियस ले लेना <laughs> कहीं सोचो अरे ये मजाक चल रहा है, मजाक नहीं है। बहुत सारी चीज़ें जो है आपको फ्री में, फ्री में नहीं कहूँगा, आप लोग भी इसके लिए कहीं ना कहीं पे ही कर रहे हैं, अपना टाइम जो है, अपना कीमती वक्त जो है उसको दे रहे हैं, तो सीरियस होकर चीज़ों को पढ़िए। तो आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझ में आया, लिटिल कहाँ यूज़ करते हैं, ए लिटिल कहाँ यूज़ करते हैं और the little कहाँ यूज़ करते हैं। सेम ही फ्यू, ए फ्यू और the few का यूज़ होता है, बस फ़र्क इतना है ये अनकाउंटेबल के लिए है और ये काउंटेबल के लिए है। बाकी हम इन चीज़ों को समझ जाएंगे इन तीन सेंटेंसेस से। तो यहाँ पर हम बातें पहले सेंटेंस के ऊपर, Ajay feels very lonely as he has a few friends. तो यहाँ पर हम जाते हैं अजय के पास। अजय जो है यहाँ पर आ गया आपके सामने सब्जेक्ट, फील्स यहाँ पर आपके सामने मेन वर्ब, लेकिन यह लिंकिंग वर्ब। लिंकिंग वर्ब का एक कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को कराया, इज एम आर वोज, ये मैंने आप लोगों को करवाया हुआ है। लिंकिंग वर्ब क्या होती है, इसका क्या मतलब होता है, लिंकिंग वर्ब के बाद क्या आते हैं, ये चीज़ें आप लोगों को मैं ऑलरेडी करवा चुका हूँ। तो मैं ये चीज़ें यहाँ नहीं दोहराऊंगा क्योंकि वीडियो की लेंथ और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी और वो वाला कॉन्सेप्ट फिर से समझाने में एनर्जी वेस्ट मैं नहीं करना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे नए कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझाने, पुराने कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझने, तो पुरानी वीडियोस पड़ी हैं उसको कई बार देखिए, हजार बार देखिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप कितनी मर्जी देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपके सामने आया फील जो है वो लिंकिंग वर्ब है। लोनली, लोनली यहाँ पर क्या है, लोनली आप कहेंगे सर एडवर्ब है, एल वाई लगा हुआ है, नहीं ये Adjective है। जरूरी नहीं होता कि जिसके सामने जो है एल वाई लगा हो वो एडवर्ब ही होती है, ऐसा नहीं होता, वो Adjective ही होती है। I feel very lonely, ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, सब्जेक्ट को कॉम्प्लीमेंट यानी सब्जेक्ट के बारे में आया हुआ। भाई कौन फील कर रहा है, अजय कर रहा है ना, Ajay feels very lonely, lonely कौन है, अजय है। तो ये लिंक कर रहा है, तभी तो इसको लिंकिंग वर्ब बोलते हैं ना। ये जो वर्ब जो है वो इसको लिंक करवा रही है सब्जेक्ट के, तभी इसको लिंकिंग वर्ब बोला जाता है। I Ajay feel very lonely, तो यहाँ पर वेरी जो है इसको क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब है, जो Adjective को क्वालिफाई करे वो एडवर्ब, ठीक है। एज, क्योंकि एज यहाँ पर जो है वो जब ये क्योंकि क्योंकि ये जब कंजंक्शन एज जब कंजंक्शन होती है तो क्योंकि का आपको एक तरीके से मीनिंग देती है। एज यहाँ पर कंजंक्शन होगी, क्योंकि ही सब्जेक्ट नंबर दो, हैज मेन वर्ब नंबर दो, हैज फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आपके सामने ऑब्जेक्ट हो गए, a friends, a friends, a few friends, भाई क्योंकि उसके पास कुछ फ्रेंड्स हैं। अरे जब उसके पास कुछ फ्रेंड्स हैं तो वो लोनली फील क्यों करेगा? तो यहाँ पर भाई गलत लिखा हुआ ना, तो यहाँ पर क्या आना है, फ्यू आना है। भाई वो फील लोनली कब करेगा, जब वहां पर जो है वो क्या करेगा, उसके पास फ्रेंड्स ना मात्र के बराबर है, उसके पास फ्यू फ्रेंड्स हैं ना मात्र के बराबर है, इसलिए वो लोनली फील कर रहा है वहां पे। क्लियर हुआ? ओके, अगले सेंटेंस पे आते हैं। इसमें लिखा है they stole a little money that he had saved for his daughter's marriage. इसको अगर हम करें, ये सब्जेक्ट हो गया, ये मेन वर्ब हो गई, स्टोल what money हो गई भाई साहब यहाँ पर, ये ऑब्जेक्ट हो गया, that reciprocal pronoun हो गया, यहाँ पर आपके सामने आ, ये हो गया आपके सामने सब्जेक्ट नंबर दो, ये हो गया आपके सामने helping verb, main verb, saved, saved भाई किसके लिए सेव किया, मैरिज के लिए सब्जेक्ट किया, सेव्ड, अरे यार, अरे अरे सॉरी सॉरी, गड़बड़ होगी गड़बड़ होगी, ये इससे क्लियर होगा क्या, हाँ इससे क्लियर होगा, इसको समझना जरा, कहाँ से आएगा, ये रहा। अब यहाँ देखना, ये फोर प्रीपोजिशन है, सेव्ड भाई साहब ये रेसिप्रोकल प्रोनाउन इसके लिए आया हुआ है, ये सेव्ड का ऑब्जेक्ट बनेगा यहाँ पर, ठीक है। That he saved, saved what भाई साहब वो मनी जो बचाई थी ना, कौन सी मनी, ये वाली, इसको ही तो रेसिप्रोकल प्रोनाउन बोलते हैं, यानी प्रोनाउन की जगह आने वाले को रेसिप्रोकल, उसकी तरफ इशारा भी कर दे, उसकी रिपीटिशन को भी रोक दे। ये प्रीपोजिशन होगी, ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया, ये डॉटर जो इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव, पोसेसिव नाउन है, ठीक है, Adjective का काम कर रहा है, हीज, ये Possessive Adjective है जो डॉक्टर के ऊपर अधिकार जता रही है, ठीक है। ओके क्लियर, इन चीजों को देख लिया आपने। तो अब यहां पर देखिए, that they stole a little money that he had saved for his daughter's marriage. भाई उन लोगों ने उसकी जो भी मनी थी वो चुरा ली जो उसने अपनी बच्ची के लिए, बच्ची के ब्याह के लिए बचा के रखी थी। भाई जितनी थी, जितनी थी वो सारी चुरा ली उन्होंने। दम the little, the little. अब कई बच्चों के दिमाग में ये भी आ सकता है कि सर ये मनी जो है वो क्या अनकाउंटेबल है क्या, अनकाउंटेबल है क्या? देखिए ये मैं आप लोगों को सिखाऊंगा जब हम नाउन का टॉपिक करेंगे, नाउन इसके बाद ही स्टार्ट करने वाले हैं हम, जब ये Adjective खत्म हो जाएगा ना तब हम नाउन स्टार्ट करेंगे, तो वहां पर आप लोगों को कुछ चीजें आपको समझाऊंगा कि नाउन जो है वो कौन सा काउंटेबल है, कौन सा अनकाउंटेबल है, अनकाउंटेबल है तो क्यों काउंट अनकाउंटेबल है, वो चीज़ें भी हम वहाँ करेंगे। तो अभी इस चीज़ के ऊपर मत जाना कि सर ये अनकाउंटेबल क्यों है, वो चीज़ें हम अभी नहीं करने वाले, वो अलग वीडियो के लिए छोड़ देते हैं, अलग लेक्चर के लिए छोड़ देते हैं, वहाँ पर इसको बहुत अच्छे से कवर कर लेंगे। वो सारा एक ही वीडियो के अंदर खिचड़ी नहीं पकाना चाहता, ये भी समझ नहीं आएगा, फिर वो भी आप लोगों को समझ नहीं आएगा, फिर गोलमोल हो जाएगा, तो वो नहीं चाहता मैं। तो ऐसा समझिए आप आप इसको स्किप कर लीजिए या रख लीजिए, स्टार मार्क कर लीजिए, कुछ भी कर लीजिए। ये जब हम नाउन को करेंगे ना तो वहां पर आप इस चीज को मैं अच्छे से समझा दूंगा। ओके, हम सेंटेंस थर्ड नंबर पे आते हैं। आई यहाँ पर सब्जेक्ट हो गया, Do not ये हेल्पिंग वर्ब हो गया, नॉट एडवर्ब और नेगेशन हो गया, नीड मेन वर्ब हो गया, need what books, books object हो गया, एज कंजंक्शन हो गया, मोर इसको क्वालिफाई करने वाला भाई साहब Adjective हो गया, माई ब्रदर Adjective हो गया, माई यहाँ पर ये ब्रदर यहाँ पर आपके सामने सब्जेक्ट नंबर दो हो गया, हैज यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब हो गया, ऑलरेडी गिवन, गिवन यहाँ पर मेन वर्ब हो गया, ऑलरेडी इसको क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब हो गया, गिवन, गिवन वर्ड भाई साहब बुक्स, बुक्स यहाँ पर ऑब्जेक्ट हो गया इस वर्ब का, फ्यू मी, मी यहाँ पर इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया, क्लियर यहाँ पर और तो कुछ नहीं रहा ना। हाँ अब यहाँ पर देखिए इस फ्यू को देखिए, I do not need more books as my brother has already given me few books. भाई मुझे और बुक्स की जरूरत नहीं है क्योंकि मेरे भाई ने मुझे फ्यू बुक्स दे रखी हैं ऑलरेडी, तो फ्यू बुक्स यानी ना मात्र के बराबर बुक दे रखी है तो मुझे जरूरत क्यों नहीं होगी, तो ऑलरेडी जरूरत होगी। सब आप कहीं बोलेंगे सर सर यहाँ पर मैं ये इसमें चेंज नहीं कर सकता क्या? भाई हम पढ़ रहे हैं लिटिल और फ्यू, तो हम इसमें चेंज ना करके हम फ्यू और लिटिल में ही चेंज करेंगे क्योंकि हमें उस कॉन्सेप्ट को समझना है, उस चीज़ को समझना है। तो यहाँ पर आपने देखा यहाँ पर फ्यू ना आकर यहाँ पर क्या आएगा, a few, a few books. कुछ बुक्स मेरे भाई ने मुझे दी इसलिए मुझे ज़रूरत नहीं है और बाकी बुक्स की। तो ये हो गया आपके सामने लिटिल और फ्यू वाला कॉन्सेप्ट। आई होप सो ये चारी सारी की सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी कि सम कहाँ लगाएं, एनी कहाँ लगाएं, लिटिल कहाँ लगाएं और, और फ्यू कहाँ लगाएं। ये चारों कॉन्सेप्ट यानी कि चारों जो वर्ड है मैंने आप लोगों को अच्छे से समझा दिए हैं। इसके बाद हम क्वालिटेटिव Adjective करेंगे और इससे पहले वाली वीडियोस आप लोग, मैं कहूँगा कि आप एक बार देख लीजिए, समझ लीजिए, आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसा कॉन्सेप्ट है, ऐसी चीज़ें मैं आप लोगों को करवा रहा हूँ जो पेड कोर्स में दी जाती हैं, उससे भी बहुत अच्छे करने की कोशिश कर रहा हूँ, बहुत अच्छे से लिख कर आप लोगों को, चाहे तो मैं लिख सकता था लेकिन मैं चाहता था कि आपको ये चीज़ें अच्छे से समझ में आए, इसलिए बाकायदा इन पीपीटीज़ को मैं अकेला बनाता हूँ। ऐसा नहीं है मेरे पास कोई टीम बैठी है, टीम बिठा कर मैं ये पीपीटी बना रहा हूँ, ऐसा नहीं है। आपके लिए मेहनत है। मेरा क्या फ़ायदा कि मैं देखो मुझे पढ़ाना पसंद है, सोचो कि आपको भी तो फ़ायदा ही होता है ना इसके अंदर, आप शायद कुछ करना चाहते हो, मुझे पढ़ाना पसंद है यार। जॉब लगने के बाद क्या हुआ, मेरा पढ़ाई में से थोड़ा सा कांटेक्ट कम हुआ, इसलिए मैं वापस उन चीज़ों को चाहता हूँ कि मैं पढ़ाऊँ बच्चों को, जो मेरे पास नॉलेज है इतने टाइम से मैंने इकट्ठी की, मैंने उस पर मेहनत किया, मैं ऐसे वेस्ट ना जाने दूँ, वो लोगों को दे दूँ, तो वो सब चीज़ें इसलिए करता रहता हूँ। तो ये मत समझना कि फ्री फंड में वेला ही बैठा हूँ मैं और आप लोगों को चीज़ें करवा रहा हूँ, वो नहीं है। चीज़ें हैं मेरे पास, अच्छा सा फाइनेंशियल बैकग्राउंड भी अच्छा है, ऐसा नहीं है कि मैं पैसों के लिए वो चीज़ें कर रहा हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो आप इन चीज़ों को सीरियसली लीजिए। वीडियो में जो आपको ये चीज़ें दिखाई गई हैं वो बहुत अच्छे से इनको रिवाइज़ करिए, इनकी प्रैक्टिस करिए। और पीडीएफ चाहिए तो मैं आप लोगों को फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो वहाँ पर आप लोग इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। और मैं तो यही कहूँगी आप लोग खुद के नोट्स बनाइए, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल वही चीज़ें रहती हैं। ये पीडीएफ से मैंने तो देखो आज तक कभी पढ़ाई नहीं की पीडीएफ वाली, बहुत रेयरली मैंने की है। हाँ न्यूज़पेपर मैं पढ़ता हूँ पीडीएफ में, क्योंकि मेरे पास वो लेने का इतना टाइम नहीं होता है, इसलिए सब्सक्रिप्शन, ऑनलाइन सब्सक्रिप्शन ही रखता हूँ। अभी भी मैं उन चीज़ों को पढ़ रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं आप सोचें कि पढ़ना छोड़ दिया, मैं लगातार उन चीज़ पे वर्क करता हूँ। और मतलब वो न्यूज़पेपर डेली पढ़ना, आर्टिकल पढ़ना, उससे और ज़्यादा समझ विकसित होती है। खैर, तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।